Hello everyone, welcome to our channel. आज ही हमारी सिलाई क्लास का ग्यारहवा दिन और आज हम तुरपाई करना सीखेंगे क्योंकि ये बिगनर्स की क्लास है और इससे पहले की क्लास नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए मैंने नीडल और धागा लिया हुआ है और धागे को मैंने एक लेयर में पिरोया है तो ये दो लेयर बन गई है, लेकिन मैंने जो नोट है ना, यानी कि गांठ, एक ही लेयर में बांधी है धागे के, क्योंकि तुरपाई हमेशा एक वर्ता में ही होती है, दो लेयर में नहीं होती है, क्योंकि दो लेयर लेते हैं ना धागे की तो तुरपाई बड़ी बड़ी बनती है। अब सबसे पहले हम स्लीव्स में तुरपाई करना देखेंगे, उसके बाद में आगे के हिस्से में बताऊंगी मैं आपको। तो देखिए मैंने स्लीव्स को उल्टा करके रखा हुआ है बाजू को। अब यहाँ पर मैंने धागे में नोट बांध ली है एक लेयर में। अब ये जो अंगूठा है मैं इसको ऊपर रखूँगी इस तरीके से और ये उंगली ऊपर रखूँगी और बाकी की फिंगर्स मैं नीचे किस तरीके से रख रही हूँ आप देख सकते हैं। ये दोनों फिंगर्स मेरी इस तरीके से रहती है हमेशा, मैं जब भी तुरपाई करती हूँ, और इधर ये दोनों फिंगर्स नीचे रहती है और अंगूठा ऊपर रहता है। ये मेरी अपनी टेक्निक है, आप चाहे तो डिफरेंट तरीके से भी रख सकते हैं, पर मैं आपके साथ मेरा तरीका शेयर कर रही हूँ। अब इस तरीके से आपको नीचे का कपड़ा लेना है और अंगूठा यहाँ रखना है। नीचे का ब्लाउज का कपड़ा बिल्कुल थोड़ा सा लेंगे, देखिए इतना सा लिया ना मैंने, जितना कम लेंगे ना इतनी अच्छी तुरपाई बनेगी। देखिए थोड़ा सा लिया बिल्कुल। और अब कमर पट्टी का आप कितना भी लीजिए कोई दिक्कत नहीं, सॉरी ये जो पट्टी है हमारी तुरपाई की, इसका आप कितना भी लीजिए। फिर यहाँ भी मैंने बिल्कुल कम लूँगी और जो पट्टी है उसका आप ज़्यादा कपड़ा भी लेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस ये जो ब्लाउज़ है ना, जहाँ से देखिए मैं नीचे से इस तरीके से कपड़ा ले रही हूँ ना, तो ये आपका कम होना चाहिए, इसीलिए मैं धीरे धीरे बता रही हूँ ताकि आप देख पाए। जितना आप कम कपड़ा लेंगे ना इतनी अच्छी आपकी तुरपाई बनकर आएगी। तो आप बिल्कुल कम कम कपड़ा लीजिए। यहाँ से ये देखिए मैंने बिल्कुल कम लिया ना, ऐसे ही आपको बिल्कुल थोड़ा थोड़ा लेना है। और ये जो अंगूठा है ना आपका, इसको बिल्कुल टाइट रखिए। क्यों? क्योंकि जितना आप अंगूठे को जिस जगह तुरपाई कर रहे हैं ना वहाँ पे बिल्कुल अच्छे से टाइट रखेंगे ना तो दबाव पड़ेगा, तो अपने आप आपका जो टाँका आप लेंगे ना सुई में कम, ये ब्लाउज का कपड़ा ये अपने आप कम आएगा, आप खुद नोटिस करना। अंगूठा बिल्कुल टाइटली रखते हैं और पट्टी के बिल्कुल पास में किनोरी पर रख देते हैं ना तो अच्छे से बनता है। अब यहाँ पर मैंने स्लीव्स में तुरपाई कर दी। अब मैं आपको कमर पट्टी में किस तरीके से करते हैं ये बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैं दोनों को पैक करती हूँ इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पर मैं इनके दोनों के मुंह ज़रूर पैक करती हूँ क्योंकि हमेशा मैंने ऐसे ही किया है। तो यहाँ पर मैं मुंह पैक कर रही हूँ जहाँ पर हमारी कमर पट्टी लगी थी ना वहाँ, और यहाँ पर भी हम नॉर्मल तुरपाई करेंगे जिससे मैंने स्लीव्स में की ना, ऐसे सेम ऐसे ही करना है। देखिए अंगूठा आप मेरा खुद देखिए कि जितना पास में रहता है ना, ये जो किनारी है हमारी बिल्कुल यहाँ पर रखेंगे ना तो अपने आप आपका टाका पतला सा आएगा तुरपाई का। देखिए इस तरीके से क्या होता है कि अपने आप बन जाती है तुरपाई। और इस अंगूठे को बस बिल्कुल ऐसे क्लोज से रखिए आप और टाँका लीजिए तो आपकी बहुत अच्छी तुरपाई बनेगी। और जितना हो सके ब्लाउज का कपड़ा कम लीजिए, कम से कम आप दो धागे ले रहे हैं इतना काफ़ी है, जिसे मैंने अभी जस्ट लिया। और यहाँ पर तो टक्स है तो यहाँ पर तो हमें ज़्यादा ही धागा लेना होगा।
इस तरीके से तुरपाई की भी आपको प्रैक्टिस करनी होगी। देखिए प्रैक्टिस जब आप करेंगे ना तो आपको धीरे धीरे आने लगेगा। इस तरीके से मैं इसे खींच दूंगी और ऐसे भी कर दूंगी ताकि सल ख़त्म हो जाए सारे। और देखिए आप कितनी बारीक बारीक तुरपाई आई है ना। हमेशा इसीलिए आप धागे को भी एक लेयर में ही रखिएगा। और ये जो कच्ची सिलाई है ना, ये तो हम खोलेंगे बाद में, इसको कैसे खोलते हुए ये भी मैं आपको दिखाऊंगी। अब मैंने यहाँ तक तुरपाई कर ली है। अब ये जो फिटिंग की सिलाई आ गई है यहाँ तक करते हुए, तो अब आपको क्या करना है, इस फिटिंग की सिलाई का जो सेंटर है ना, इस सेंटर में सुई को डाल देना है और आगे की तरफ तुरपाई करने लग जाना है। बीच में काटने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, है ना। तो इस तरीके से मैंने ले लिया है। अब यहाँ पर भी हम तुरपाई करने लग जाएंगे सेम इसी तरीके से। नीचे ब्लाउज का कपड़ा बिल्कुल कम कम लीजिए, आप पट्टी का कपड़ा ज़्यादा ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो बस इसी तरीके से तुरपाई कर देना है। और अब मैं यहाँ आपको गांठ लगा कर दिखाती हूँ नोट। इस तरीके से आप एक नोट लगा दीजिए और अब हम कटिंग कर देंगे। तो इस तरीके से मेरी तुरपाई बनकर आ गई है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर जहाँ हुक की पट्टी है ना, ये देखिए इधर हुक लगेंगे तो इस तरफ भी आपको तुरपाई करनी है। ये देखिए ये हुक वाली पट्टी है, तो यहाँ भी आप इसी तरीके से तुरपाई कर लीजिएगा जैसे मैंने आपको कमर में और स्लीव्स में करना बताया ना, सेम इसी तरीके से इधर भी आपको तुरपाई कर लेना है। यहाँ पर हमारे हुक लगेंगे तो इससे फिनिशिंग अच्छी नज़र आएगी। अब मैं आपको एक कच्चा खोलना बता देती हूँ, इसको जल्दी जल्दी कैसे खोलना है। तो देखिए इस तरीके से इसके एक दो टाँके खोल लीजिए। एक से दो टाँके खोलने के बाद में आप इस धागे को एक तरफ से खींचिए, फिर इधर से खींचिए, तो उससे क्या होता है जल्दी खुल जाता है। कई लोगों को पता नहीं होता, वो एक तरफ से ही इसे तोड़ते रहते हैं तो बहुत टाइम लग जाता है। तो आप एक तरफ से तोड़िए फिर दूसरी तरफ से तोड़िए, फटाफट हो जाएगा, ये कच्चा जल्दी खुल जाएगा। कभी भी आप जैसे गलती से सिलाई ऐसी वैसी लग गई और आपको खोलने का काम पड़ा ना, तो आप ऐसे ही खोलिएगा, उससे क्या होता है जल्दी खुल जाता है। वरना हम एक ही तरफ की स्टिच को खोलते रहते हैं ना तो टाइम बहुत लेती है। तो इसी तरीके से खोलिए तो बहुत जल्दी जल्दी खुलेगा और तुरपाई का प्रोसेस भी यही रखिए। सो, इस तरीके से मैंने कच्चा पूरा खोल लिया है और आप देख सकते हैं मेरी तुरपाई कितनी बारीक बनकर आई है, बिल्कुल बारीक बारीक। बस आप धागे को एक लेयर में ही रखिएगा, एक तरफ नोट बांध लीजिएगा और एक लेयर रखिएगा, तो इस तरीके से आपकी भी तुरपाई काफ़ी बारीक बनेगी। सो गाइस, कैसा लगा आपको वीडियो मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में नई क्लास के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.